हलो बच्चो कैसे हैं आप और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई ये तो बहुत अच्छी बात है कि हम लोग प्रती दिन सुबह नौ बजे से दस बजे तक अपनी कौपी और कलम के साथ मेरा दूरदर्शन मेरा विद्धाले कारिकरम देखने के लिए तयार रहते हैं जहां कलास छे से आठ की पढ़ाई होती है और साथ साथ कुछ अन्य रोचक जानकारियां भी हमें मिलती हैं कारिकरम में बताई जा रही इंपॉर्टन पॉइंट्स को हम नोट भी करते हैं ताकि बाद में उनका रिविजन कर सकें और हां बच्चों एक बात और हम लोग जो भी चीज़ें मेरा दूरदर्शन मेरा विद्धाले कारिकरम में सीखते हैं उसका अध्यान अपनी किताब में भी जरूर करें इससे उन चाप्टर्स को हम पूरी तरह समझ पाएंगे तो बच्चों चलिए देखते हैं आज हम लोग किस चीज़ की पढ़ाई करने वाले हैं आज हम लोग पढ़ाई करेंगे गनित की जिसमें सबसे पहले क्लास 6 में पढ़ेंगे पूर्ण संख्याओं का वित्रन या बंटन गुनों के बारे में उसके बाद क्लास 7 में हम लोग सीखेंगे दशमलव और पूर्ण संख्याओं का विभाजन करना फिर क्लास 8 में परिमे संख्याओं को और अच्छी तरह जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले के साथ बापू की कहानी जिसमें हम बात करेंगे महात्मा गांधी के जीवन के बारे में पिछली बार हमने ये जाना कि पिता के मृत्यू के बाद गांधी परिवार की हालत लगमगा गई पिता के मित्रि ने ये सला दी कि बापो को पढ़ने के लिए विलायत भीज दिया जाए और बापो ने विलायत जाने के लिए उनकी सला मान ली मा की चिंता दूर करने के लिए मोहनने कसम खाई कि वो विदेश में शराब और मास को हाथ नहीं लगाएंगी और ना ही कोई गलत काम करेंगे मोहन ने अपनी पत्नी और नवजाद बेटे से विदाली और मुंबई की तरफ निकल गए अब तक मोड बनिया जाती से कोई भी विदेश नहीं गया था मुंबई में जाती पंचायत बेठी जिसमें मोहन से कहा गया कि वो विदेश ना जाएं क्योंकि उनके अनुसार विदेश में धर्म की रक्षा हो ही नहीं सकती और अगर मोहन गये इसका मतलब वो आज से जात से बाहर माने जाएंगे और कोई भी उनकी मदद नहीं करेगा मोहन के बड़े भाई ने जाती पंचायत पर ध्यान नहीं दिया और उनके विदेश जाने के लिए धन का इंतजाम कर दिया चार सितंबर 1887 को मोहन पानी के जहाँ से इंग्लेंड रवाना हो गए एक अनुभवी वकील ने मोहन को अपने कमरे में रख लिया था बाकिस अभी यात्री यूरोपिये थे मोहन अग्रेजी में बात करने में थोड़ा हिचकिचाते थे तो वो दिन भर अपनी कोठरी में ही रहते थे पहले दिन ही नई जगह के तौर तरीके सीखने में गलती हो गई मोहन दास सफेद कपड़े पहने अकेले रखती थे कुछ हिंदुस्तानी लोग मोहन दास की मदद के लिए आगे आए इन में मुख्ये थे एक डॉक्टर प्राण जीवन महता आगे चलके विगांधी जी के प्रियमिद्र और समर्ठक भी बन गए शुरू के महिनों में तो मोहन दास बहुत दुखी थे घोर आसुविधा थी सब कुछ पराया था घर की याद सताती थी खास तोर पे भूजन के समय मा के सामने मास ना खाने की कसम खाई थी लेकिन लंदन में शाकहरी खाना बहुत बेसवाद होता था सिर्फ ब्रेड और उबली सबजिया मिलती थी तीनों समय कहां तो मा के हाथ से बना स्वादिष्ट मसालेदार भूजन रोज मिलता था और अब कहां एक दिवान के बेटे की फाके की नौबत आ गई थी यहां पैदल चलने और पढ़ने की बच्पन की आदत बहुत काम आई जितना हो सकता मोहंदास शहर में पैदल घूमते और तरह तरह का साहित्ते पढ़ते घूमते रहने की वज़े से समय के साथ उन्हें लंदन में शाकाहारी भूज़नाले भी मिलने लगे और यहां खाना खाने वालों से दोस्ती होने लगी मोहंदास के लिए अब शाकाहार मजबूरी नहीं था नए दोस्त बनाने का एक तरीका बन गया था मितर उन्हें पर जोर डालते थे कि केवल पढ़ाई नहीं अंग्रेजों का रहन सेन सीखना भी जरूरी है तो अब मोहंदास जेंटल मैन बनना चाहते थे तो उन्होंने कपड़े और महंगी टोपी सिलवाई नाचना सीखने की कोशिश करी वॉयलन बजाना भी बाल काड़ना, ताई बांधना और भाशन देने की कला भी सीखनी चाही मोहंदास यह सब सीखनी पाए अलबत्ता इस पर खर्चा बढ़ता ही गया उन्हें ध्यान था कि उनके बड़े भाई ने तंगी की हाल में उनकी विदेशी पढ़ाई के लिए धन का इंतजाम किया था उन्होंने सोचा मुझे कौन सा इंग्लेंड में जीवन बिताना है लच्छेदार भाशन सीख कर मैं क्या करूँगा और नाच नाच कर मैं सब्भे कैसे बनूगा मैं तो विद्ध्यार्ती हूँ मुझे विद्ध्यादन बढ़ाना चाहिए और फिर कुछ मैनों में वो समझ गए कि फिजूलकर्ची बन दोनी चाहिए और फिर उन्होंने अपना वायलिन शिक्षिका को लोटा दिया कि वे उसे बेज कर धन लोटा सके अपना भोजन खुद बनाने में मोहनदास ने आहार के प्रयोग करने की आदत पढ़ गी जीवन भर उन्होंने भोजन के प्रयोग किये और इससे उनका स्वास्ते भी ठीक बना रहा वकालत के पढ़ाई तो आसान थी उसे मोहनदास ने आसानी से पार कर लिया आज के लिए इतना ही आगे हम देखेंगे कि जब बापु वकालत पढ़ने के बाद भारत वापस आए तो उन्हें किन परिशानियों का सामना करना पड़ा इस वीडियो में आज हम सीखेंगे पूर्ण संख्याओं के योग और व्यवकलन पर गुणन का वितरन या बंटन गुण यानि डिस्टिब्यूटिव प्रॉपर्टी मान लीजिए प्रति दिन आपके पापा आपको तीन रुपए देते हैं और मा दो रुपए जिने आप गुल्लक में जमा करते हो क्या आप बता सकते हैं पांच दिन में आप इतनी धनराशी जमा कर पाओगे इसे हल करने के दो तरीके हैं विदी 1 आप एक दिन के कुल्लराशी पता कीजिए जो होगी तीन धन दो रुपए इस प्रकार पांच दिन में आप पांच गुना तीन धन दो रुपए इतनी धनराशी जमा कर पाओगे इसका हल होगा पांच गुना पांच यानि कि 25 विधी दो, एक तरीका यह भी है कि पहले आप पाँच दिन में पापा से कितने रुपे मिलेंगे, यह प्राप्त करें, फिर दोनो धनराशियों को जोडें, यानि कि पाँच गुणा तीन, धन पाँच गुणा दो करें इसका हल होगा 15 धन 10 यानि 25 क्या ये पहले हल के समान ही है? हाँ, तो क्या हम कह सकते हैं? 5 गुणा 3 धन 2 बराबर है 5 गुणा 3 धन 5 गुणा 2 के? हाँ, इसका अर्थ क्या है? यहाँ दो संख्याओं के योग को बाटा गया है यानि कि योग पर गुणन का वितरण हुआ है ठीक इसी तरह किने भी 3 पूर्ण संख्याओं? A, B और C के लिए A गुणा B धन C का A गुणा B धन A गुणा C के रूप में वितरण किया जा सकता है इसे योग पर गुणन का वितरण गुण यानि कि Distributive Property of Multiplication over Addition कहते है क्या व्यवकलन यानि सब्ट्राक्शन पर भी गुणन का वितरण किया जा सकता है? सोचिए, सोचिए आईए इसे समझे मान लीजिए, प्रति दिन आपके पापा आपको तीन रुपे तो देते हैं और आप उसमें से दो रुपे प्रति दिन खर्च करते हो तो पांच दिन बाद आपके पास कितनी धनराशी जमा होगी? इसे भी हम दो विधियों से हल कर सकते हैं पहली पांच गुणा तीन रिन दो इस विधी से जिससे पांच यह जवाब प्राप्त होता है और दूसरी पांच गुणा तीन रिन पांच गुणा दो इस विधी से भी हमें पंदरा रिन दस यानि पांच ही जवाब प्राप्त होगा इस तरह से 5 गुणा 3 रिंड 2 बराबर है 5 गुणा 3 रिंड 5 गुणा 2 के यानि के पूर्ण संख्याओं के व्यवकलन पर भी गुणन का वितरण किया जा सकता है यानि के किनी भी 3 पूर्ण संख्याओं A, B और C के लिए A गुणा B रिण C का A गुणा B रिण A गुणा C के रूप में वितरण किया जा सकता है इसे व्यवकलन पर गुणन का वितरण गुण यानि Distributive Property of Multiplication or Subtraction कहते हैं इस तरह से आज हमने सीखा पूर्ण संख्याओं के योग और व्यवकलन पर गुणान का वितरण या बंटन गुण यानि Distributive Property सचिन के घर प्रति दिन एक लिटर दूद 35 रुपए के मूल्य से और बिस्कुट का एक पैकेट 15 रुपए के मूल्य से लाया जाता है क्या आप पता कर सकते हैं साथ दिनों में इनमदों यानि आइटम्स पर कितना वियाए यानि एकस्पेंस होगा विदी एक इसे हल करने के लिए हम एक दिन का कुल वियाए प्राप्त करेंगे जो होगा एक लिटर दूद का मूल्य, धन, बिसकुट के एक पैकेट का मूल्य, यानि के रुपए 35 धन, रुपए 15 अगर हमें एक दिन का कुल व्याय पता हो और साथ दिनों का प्राप्त करना हो तो क्या करना होगा? विचार करें हमें एक दिन के कुल व्याय का यानि 35 धन 15 का साथ से गुणा करना होगा इसका सरल रूप होगा रुपए 7 गुणा 50 यानि के रुपए 350 विदी 2 पहले हम साथ दिनों में दूद पर कितना व्याय होगा यह पता करेंगे जो होगा रुपए 7 गुणा 35 इसी तरह हम साथ दिनों में बिस्कुट के पैकेट पर कितना व्याय होगा यह पता करेंगे जो होगा रुपए 7 गुणा 15 फिर हम इनको जोड़कर कुल व्याय प्राप्त करेंगे कुल्व्यय बराबर रुपए 7 गुणा 35 धन 7 गुणा 15 यानिकी रुपए 245 धन 105 जो होगा रुपए 350 इस तरह से दोनों विदियों से कुल्व्यय समान ही प्राप्त होगा इस तरह से 7 गुणा 35 धन 15 बराबर है 7 गुणा 35 धन 7 गुणा 15 के यह योग पर गुणन का वित्रण गुण यानि Distributive Property of Multiplication over Edition है अगला उधारण हरीश के पिता के देनिक आय 315 रुपए है क्या आप पता कर सकते हैं कि उनकी वार्शिक आय क्या होगी उधारण में यह दिया गया है कि हरीश के पिता की देनिक आय 315 रुपए है हमें यह पता करना है कि उनकी वार्शिक आय क्या होगी इसके लिए हमें एक वर्श में कितने दिन होते हैं यह पता करना चाहिए एक वर्श में 365 दिन होते हैं इस तरह से उनकी वार्षिक आये होगी रुपए 315 गुना 365 अगर हम देखे तो यह गुनन करना आसान नहीं है लेकिन यहाँ योग पर गुनन का वित्रन गुन का प्रयोग कर इसे आसानी से हल किया जा सकता है यानि कि 315 गुना 365 लिखा जा सकता है 315 गुना 300 धन 60 धन 5 यहाँ अगर योग पर गुनन का वित्रन करना हो तो यह कैसे करेंगे विचार करें योग पर गुनन के वित्रन से इसे हम ऐसे लिखेंगे इसे हल करने पर हरीश के पिता की वार्षिक आये एक लाख 14,975 रुपए प्राप्त होगी अगला उधारण वित्रन गुन यानि डिस्रिप्यूटिफ प्रॉपटी के उप्योग से पांच गुना 78 का मान प्राप्त करें पांच गुना 78 को हम पांच गुना 80 रिंड दो लिख सकते हैं व्यवकलन पर गुणन के वित्रण गुण से यानि Distributive Property of Multiplication over Subtraction से इसे 5 गुणा 80 रिन 5 गुणा 2 लिखा जा सकता है। इसे हल करने पर 400 रिन 10 यानि की 390 प्राप्त होगा। इस तरह से वित्रण गुण के उप्योग से हल आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। इस तरह से आज हमने देखे पूर्ण संख्याओं के योग और व्यवगलन पर गुणन के वित्रण गुण के उधारण। मित्यधारण एक दो गुणा 188 के लिए सही परियाए कौन सा है। वित्रण का अर्थ कई बार अंकों को अलग करना समझा जाता है और आप्शन एक यह गलत जवाब दिया जाता है। इसी तरह संख्याओं को जोडने के स्थान पर गुणा किया जाता है और इस तरह से आप्शन दो यह गलत जवाब दिया जाता है। सही समझ से option 3 जवाब दिया जाता है। कई बार कोश्टकों का प्रयोग निरर्थक समझ कर इसे नजर अंदास कर दिया जाता है। और दी संक्रियाओं को option 4 के तरब व्यक्त किया जाता है। यह भी गलत जवाब है। मिथ्यधारना 2 12 गुणा 5 दन 7 का वितरन किस प्रकार किया जा सकता है। वितरन गुण का उप्योग करते समय कोश्टक के बाहर की संक्या से कोश्टक के अंदर लिखी संक्याओं का गुणन यानि multiplication करना होता है। इस समझ से option 2 यह सही जवाब दिया जाता है। वित्रण गुण की समझ में उल्चन के कारण कई बार बाहर की संख्या का अंदर लिखी संख्याओं से गुणा कर दिया जाता है, जो की गलत है। इसी तरह योग पर गुणन का विटरन करते समय, कोश्टक के अंदर संख्याओं के बीच योग का संकेत व्यक्त किया जाता है और गुणन का संकेत कोश्टक के बहार व्यक्त किया जाता है. यह भी गलत समझ है. मित्यधारना 3 सही समझ है उभई निष्ट संख्या को कोश्टक के बाहर लिखा जाता है और जिन संख्याओं के साथ उसका गुनन होता है उसे कोश्टक के अंदर जोड दिया जाता है इस समझ से option दो सही जवाब है वित्रन गुन के संदर्ब में महत्वपूर्ण बाते इस तरह से आज हमने देखी पूर्ण संख्याओं के गुनन के वित्रन गुन से संबंदित मित्यादारना है कोरोना से डरे नहीं एहतियाद बरते वैसे तो स्वक्ष्टा और व्यक्तिकर साफ सफाई हर समय जरूरी है लेकिन अभी कोरोना महमारी फैलने के दौर में यह एकदम आविश्यक हो गई है बस यह जानने की जरूरत है कि साफ सफाई करने के दौरान आप किन बातों के प्रती विशेश तोर पर सजग रहे हैं आईए इसे बिंदुवार समझ ले भात को अच्छी तरह से साबुन पानी या हैंडवाश से कम से कम 20 सेकंड तक दोएं या अलकॉहल साइनिटाइजर से साफ करें होटल या किसी कारियाले में जाएं तो वहां उपलब्ध हैंड वाशिंग प्रोटोकॉल के अनुसार अपने हाथों को साफ करें कोरोना संक्रमित या कोरोना संदिग्व्यक्ति या खास छीक रहे व्यक्ति से कम से कम एक मीटर की दूरी बनाए रखें भीड़बाड में मास्क लगाए रखें या मूँ नाक को ढख कर रखें यदि घर में कोरोना संक्रमित व्यक्ति क्वारंटाइन में है तो उसके व्यक्तिगत उप्योग की चीजों जैसे बर्तन, ग्लास, कप, तौलिया, बिस्तर का इस्तमाल न करें फर्ष और अन्य सेतों को घर्ष में रोजाना प्रयोग किये जाने वाले ब्लीच घोल या फिनाईल से साफ करते रहें आज हम सीखेंगे दशनलफ संख्याओं का विभाजन मनीशा ने दुकान से तीन, एक जैसे रुमाल लिये इन्हें सजाने के लिए उसने इनके चारो ओर लेस लगाई अगर उसने तीनों रुमाल को लगाने के लिए 4.26 मीटर लंबी लेस का प्रयोग किया होगा तो उसने प्रत्यक रुमाल के लिए कितनी लेस का प्रयोग किया होगा? यह पता करने के लिए हमें 4 दशनलव 2 चो को 3 से विभाजित करना होगा यहां हमें दशनलव संख्या को एक उर्ण संख्या से विभाजित करना होगा आईए इसे हल करे अगर हम एक वर्ग को एक एकाई मानते हैं तो पहली संख्या 4.26 हमें बताती हैं हमें कितने वर्ग छायांकित करने हैं और दूसरी संख्या 3 हमें बताती हैं हमें छायांकित भागों को कितने बराबर भागों में बाटना हैं 4.96 को निरूपित करने के लिए हम 4 पूर्णवर्ग और एक वर्ग का दो दशांश और 6 शतांश भाग चायांकित करेंगे. अब आईए, 4.96 को 3 बराबर भागों में विभाज़ित करें। क्या आप बता सकते हैं, हम चार इकाईयों को तीन बराबर भागों में कैसे विभाजित करेंगे? सोचिए, सोचिए. चलिए हम बताते हैं, हम प्रतेक भाग में एक-एक इकाई रख सकते हैं. ऐसा करने पर एक इकाई शेश रहेगी. इसे विभाजित करने के लिए हमें इसे दशांच भागों में बाटना होगा. अब यहां कुल 10 जमा दो, यानिके 12 दशांच भाग है. इसे 3 बराबर भागों में बाटने पर प्रतेक भाग में 4 दशांच आएंगे. हम बच्चे 6 दशांच को भी 3 बराबर भागों में बाटने इसे प्रतेक भाग में 2 दशांच आएंगे. अब आप देख सकते हैं कि प्रतेक भाग में 1 इकाई है, 4 दशांच है और 2 दशांच है. इस तरह से प्रतेक भाग होगा 1.42. हम कह सकते हैं कि 4.26 विभाजित 3 बराबर 1.42. याने कि मनीशा ने प्रतेक भुमाल के लिए 1.42 मीटर लेस का प्रयोग किया होगा. गनित में दशमलव संख्याओं का विभाजन करने के लिए पहले हम इन्हें भिन्नों के रूप में व्यक्त कर सकते हैं. फिर हम इनका विभाजन करेंगे. भिन्नों का विभाजन करने के लिए हम विभाजित की जाने वली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं और दूसरी सं प्राप्त होगा 1.42 अब मान लिजिए उसने 3 रुमाल के लिए 4.27 मीटर लेस का प्रयोग किया होता तो उसे प्रत्यक रुमाल के लिए कितनी लेस आवश्यक होती चलिए ग्याद करें इसके लिए हम 4.27 को 3 से भाग देंगे 4.27 विभाज़त 3 बराबर 427 बटे 100 विभाज़त 3 बटे 1 बराबर 427 बटे 3 गुना 100 बराबर 427 बटे 3 गुना 1 बटे 100 अब चलिए 427 को 3 से भाग दे भाग देने पर हमें भागफल प्राप्त होता है 142 लेकिन यहाँ शेश शून्य नहीं है ऐसी स्थिती में हम भाग दी जा रही संख्या के दाई और दशमलव बिंदू रखते हैं और इसके बाद एक शून्य लेते हैं अब आप जरूर जानते होंगे कि इस प्रकार शून्य लेने से संख्या के मान में कोई बदलाव नहीं होता अब हम इस शून्य को नीचे 6 के दाई और रखेंगे जिससे संख्या बन जाएगी 10 चूकि हम दशमलव के बाद वाले अंकों का विभाजन कर रहे हैं इसलिए अब हम भागफल में भी अंतिम अंक के दाई और दशमलव बिंदू रखेंगे अब हम देखते हैं कि 3 को 3 से गुणा करने पर हमें 10 के निकटम मान वाली लेकिन छोटे मान वाली संख्या प्राप्त होती है 9 इसलिए हम भागफल में दशमलव बिंदू के दाई और 3 लिखेंगे और 6 10 से 9 को घटाएंगे अब फिर से हमें 6 एक प्राप्त होगा फिर से हम भाग दी जाने वाली संख्या में 0 लेंगे फिर से 6 बन जाएगा 10 और फिर से हम विभाजन दोराएंगे इस प्रकार हम विभाजन करते जाएंगे तो हमें भागफल में इस प्रकार संख्या प्राप्त होगी यह कभी समाप्त नहीं होगी इसलिए हम संख्या को जरूरत के अनुसार जितने चाहिए उतने अंक तक ही सीमित रखते हैं जैसे यहां हम 142.3 तक ही लेंगे तो अब हम 4.27 विभाजित 3 को 142.3 गुना 1 बटे 100 लिख सकते हैं इसे ही हम 142.3 बटे 100 इस प्रकार लिखते हैं 100 से विभाजन करने के लिए हम दशमलव बिंदु को 2 स्थान बाई और सरकाते हैं इससे परिणाम प्राप्त होगा 1.4.2.3 अब आईए जाने एक दशमलव संख्या को दूसरी दशमलव संख्या से कैसे विभाजित किया जाता है एक व्यक्ति 7.2 किलोमीटर की दूरी तय करता है यदि उसे इतनी दूरी तय करने के लिए 1.2 घंटे समय लगता है तो प्रती घंटे में वह कितनी दूरी तय कर पाएगा यह पता करने के लिए हमें 7.2 किलोमीटर को 1.2 घंटे समय से विभाजित करना होगा जैसा कि आप देख सकते हैं यहां हम 1.2 संख्या को दूसरी दशमलव संख्या से विभाजित कर रहे हैं आईए 7.2 विभाजित 1.2 का भागफल प्राप्त करें 7.2 विभाजित 1.2 इस विभाजन का अर्थ है 7.2 में से 1.2 के कितने समूह बनाए जा सकते हैं तो आईए पहले विभाजित की जाने वाले संख्या को निरूपित करें यहां हम इस प्रकार करेंगे आईए इन में से 1.2 यानि की एक एकाई और दो दशांच लेकर एक समूह बनाए इस प्रकार हम 7.2 में से 1.2 के 6 समूह बना सकते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि 7.2 विभाजित 1.2 बराबर 6 है भागफल प्राप्त करने के लिए एक तरीका यह है कि हम विभाजन की जाने वाली दश्यमलव संख्याओं को बिन्नो के रूप में लिखे 7.2 को 72 बटे 10 लिखा जा सकता है और 1.2 को 12 बटे 10 लिखा जा सकता है 72 बटे 10 विभाजित 12 बटे 10 क्या अब आप बता सकते हैं हम बिन्नो का यह विभाजन कैसे करेंगे सोचे सोचे सही पहचाना हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे और इस से दूसरी संख्या के व्यूत क्रम यानि रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे अब 10 को 10 से विभाजित कर इनको रद किया जा सकता है अब विभाजन बन जाएगा 22 विभाजत 12 इसका परिणाम है 6 इसलिए व्यक्ति प्रती घंटे 6 किलोमीटर दूरी तै करता होगा इसी को आसानी से करने का एक और तरीका है कि हम 7.2 और 1.2 को एक के नीचे एक अंश और हर के रूप में लिखे अब हम प्रयास करेंगे कि हर एक पूर्ण संख्या हो इसके लिए हम हर को 10 से गुणा कर सकते हैं मान समान रखने के लिए हमें अंश को भी 10 से गुणा करना होगा इस तरह से 1.2 को 10 से गुणा करने पर दशनलव बिंदु एक स्थान से दाई और सरक जाएगा चुकि अब दशनलव बिंदु के बाद कोई भी अंक नहीं है इसे हम नजर अंदास कर सकते हैं इसी तरह अंश में हमें संख्या प्राप्थ होगी 72 अब हम 72 को 12 से विभाज़त करेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्थ होगा 6 अब आईए देखे दशनलव संख्याओं को 10, 100, 1000 जैसी संख्याओं से विभाज़त करने की एक आकरशप विधी यहाँ दशनलव संख्या 3,316.4 को 10, 100, 1000, 10,000 से विभाज़त कर इनके परिणाम व्यक्त किये गए हैं मज़ेदार बात यह है विभाज़त की जाने वली संख्या और परिणाम में अंक समान है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि 10 से गुनज में जितने शून्य है दशनलव बिंदू उतने स्थान बाई और सरक्ता दिखाई देता है जैसे 10 में एक शून्य है इसलिए दशनलव बिंदू एक स्थान से बाई और सरका सौ में दो शून्य है इसलिए दशनलव बिंदू दो स्थान बाई और सरका है इसी प्रकार हजार में तीन शून्य है इसलिए दशनलव बिंदू तीन स्थान बाई और सरका है इसी क्रम को हम आगे बढ़ाते हुए हम देख सकते हैं कि दस हजार से विभाजन करने पर दशमलव बिंदु चार स्थान बाई और सरग गया है इससे आपको क्या पता चलता है? सोचे सोचे चलिए हम बताते हैं जब किसी दशमलव संख्या को दस या दस के गुनच जैसे सो, हजार, दस हजार से विभाजित किया जाए तो परिणाम और दशमलव संख्या के अंग समान रहते हैं लेकिन दशमलव बिंदु उतने स्थान बाई और सरगता है जितने एक पर शून्य होते हैं तो आज हमने सीखा दशमलव संख्याओं का विभाजन अगले वीडियो में कुछ उधारणों से इसे और अच्छे से जानेंगे मनीश ने अपने घर के दिवारों को पेंट किया उसे चार एक जैसी दिवारों को पेंट करने के लिए 7.9 दो लिटर रंग की जरूरत पड़ी यदि उसने सभी दिवारों के लिए बराबर मात्रा में रंग का प्रयोग किया होगा तो उसके द्वारा प्रतेक दिवार के लिए प्रयोग की गई रंग की मात्रा ग्याद कीजिए उधारण से पता चलता है कि मनीश ने चार दिवारों को पेंट किया जिसके लिए उसे कुल 7.92 लिटर रंग की जरुरत पड़ी उसे एक दिवार को पेंट करने के लिए कितना रंग लगा यह पता करने के लिए हमें 7.92 को 4 से विभाजित करना होगा तो आईए 7.92 विभाजित 4 का भागफल ग्याद करें हम 7.92 को 792 बटे 100 इस प्रकार लिख सकते हैं इस तरह से विभाजन बन जाएगा 792 बटे 100 विभाजित 4 विभाजन का परिणाम ग्याद करने के लिए हम पहली संख्या 792 बटे 100 को वैसा का वैसा लिखेंगे और इससे दूसरी संख्या 4 के विभाजन क्रम यानि रेसिप्रोकल एक बटे 4 से गुणा करेंगे 792 बटे 100 गुना 1 बटे 4 बराबर 792 गुना 1 बटे 100 गुना 4 इसी को हम एक गुना 792 बटे 100 गुना 4 लिख सकते हैं क्या आप बता सकते हैं 792 गुना 1 बराबर 1 गुना 792 क्यों लिख सकते हैं ? सोचिए सोचिए क्योंकि 2 संख्याओं का गुनन क्रम विनिमेय यानी commutative है यानि कि किसी भी क्रम में किया जा सकता है 1 गुना 792 बटे 100 गुना 4 इसी को हम 1 बटे 100 गुना 792 बटे 4 इस प्रकार लिख सकते हैं करने पर परिणाम प्राप्त होगा 198 और एक बटे सो गुणा 198 बराबर एक दशनलव नौ आट इसलिए हम कह सकते हैं कि मनीश को एक दिवार पेंट करने के लिए एक दशनलव नौ आट लिटर रंग लगा अगला उधारण एक हवाई जहास दो दशनलव तीन घंटे में 3076 दशनलव चार आट किलोमीटर की दूरी तै करता है पता कीजिए वो प्रती घंटे में कितने किलोमीटर दूर जाता होगा उधारण से यहाँ पता चलता है कि हवाई जहास दो दशनलव तीन घंटे समय में 3076 दशनलव चार आट किलोमीटर की दूरी तै करता है अगर हमें पता करना है कि वो प्रती घंटे में कितने किलोमीटर दूर जाता है तो इसके लिए हमें 3076.48 को 2.3 से विभाजित करना होगा तो आईए 3076.48 विभाजित 2.3 का परिणाम ग्याद करे 2.1 संख्याओं का विभाजन करने का हम एक और तरीका देखेंगे पहले हम इस विभाजन को 3076.48 बटे 2.3 इस प्रकार भिन्द के रूप में लिखेंगे फिर हम हर को एक पूर्ण संख्या में परिवर्दित करेंगे जरा सोचिए यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं अगर हम अंश और हर दोनों को 10 से गुणा करेंगे तो अंश और हर के अंग तो समान रहेंगे लेकिन दशमलव बिन्दू एक स्थान से दाई और सरक जाएगा 23 के बाद दशमलव बिन्दू है और इसके बाद कोई भी अंग नहीं है अब हम कह सकते हैं कि यहां दशमलव संख्या का सिर्फ पूर्ण भाग ही है इसलिए हम दशमलव बिन्दू को नजर अंदास कर सकते हैं इस तरह संगशेप में हम कह सकते हैं कि अगर यहां अंश और हर का दशमलव बिन्दू एक स्थान से दाई और सरकाया जाए तो हमें हर के स्थान पर एक पूर्ण संख्या प्राप्त होगी अब हम 3764.9.8 को 23 से विभाजित करेंगे आईए इसे लंबे भाजन यानि लॉंग डिविजन से हल करें यहां 3764.8 भाज्य है और 23 भाजक विभाजन करने के लिए पहले हम देखते हैं कि यहां भाज्य का पूर्ण भाजक से छोटा है या बड़ा यहां 3764.23 से बड़ा है इसलिए हम इसे विभाजित कर सकते हैं पूर्ण भाज को विभाजित करने पर हमें भागफल का पूर्ण भाज 1337 प्राप्त होगा और 613 बचेंगे अब अगला अंक 8 है जो दशनलव बिंदू के बाद है इसलिए हम भागफल के पूर्ण भाग के बाद दशनलव बिंदू रखेंगे और 8 को नीचे लेंगे इससे अब संख्या बनी 138 अब हम 138 को 23 से विभाजित करेंगे 23 गुना 6 करने पर हमें 138 प्राप्त होता है इसलिए भागफल में दशनलव बिंदू के बाद 6 लिखेंगे और 138 से 138 का व्यवकलन करेंगे यहां 6 शून्य है इस तरह से हमने 3764 दशनलव 8 विभाजित 23 का परिणाम प्राप्त कर लिया है 1337 दशनलव 6 तो हम कह सकते हैं कि हवाई जहाज प्रती घंटे 1337 दशनलव 6 किलो मीटर दूर जाता है तो आज हमने देखे दशनलव संख्याओं के विभाजन के उधारण अगले वीडियो में इनसे संबंदित मिथ्याधार्नाओं को दूर करेंगे मिथ्याधार्ना एक हर्शिता एक वाल हैंगिंग बना रही है उसने 6.6 मीटर लंबी रिबिन ली और वह इसके 330 भाग बनाना चाहती है पता कीजिए प्रतीक तुकडे की लंबाई क्या होगी? विभाजन करते समय चात्रों में अक्सर यहाँ गलत धारना होती है कि बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाना चाहिए इसलिए वे 330 को 6.6 से विभाजित करते हैं इससे उन्हें परिणाम प्राप्त होता है 50 जो की एक गलत जवाब है इसलिए ओप्शन एक गलत है यहां हर्शिता ने 6.6 मीटर को 330 भागों में विभाजित किया है इसलिए प्रतेक भाग की लंबाई 6.6 विभाजित 330 से प्राप्त की जाएगी यह विभाजन हम निमनप्रकार से कर सकते हैं वीडियो रोक कर इसे समझ ये 6.6 विभाजित 330 बराबर 0.02 इस तरह से प्रतेक तुकडे की लंबाई होगी 0.02 मीटर मिध्यधार्णा 2 रोशन और मुहन विभाजन के समझ पर चर्चा कर रहे थे रोशन ने कहा कि विभाजन का परिणाम हमेशा एक छोटी संख्या होती है जबकि मुहन ने कहा कि विभाजन का परिणाम एक बड़ी संख्या भी हो सकती है तो बताईए कौन सही है? कुछ चात्रों को यह मिध्याधार्णा होती है कि गुणन का परिणाम हमेशा एक बड़ी संख्या होती है इसी प्रकार उन्हें यह भी मिध्याधार्णा होती है कि विभाजन का परिणाम हमेशा एक छोटी संख्या होती है आईए इस मिध्याधार्णा को दूर करे अगर हम 6 को 2 से विभाजित करे तो हमें परिणाम प्राप्थ होता है 3 लेकिन अगर हम 6 को 0.2 से विभाजित करें तो हमें परिणाम प्राप्त होगा 30 तो हम कह सकते हैं कि विभाजन का परिणाम हमेशा एक छोटी संख्या नहीं हो सकती याने कि रोशन की समझ गलत है इसलिए option एक गलत है चुकि मोहन ने सही समझा कि विभाजन का परिणाम एक बड़ी संख्या भी हो सकती है इसलिए मोहन की समझ सही है इसलिए option दो सही है तो आज हमने देखी दशनलव संख्याओं के विभाजन से संबंदित मित्याधार ना है सबसे पहले हम पानी लेंगे हाथ को भिगोएंगे फिर हम साबुन लेके जाग बनाएंगे जाग बनाने के बाद अच्छे से हाथ दोने के लिए हमारे 8 चरण है जिसमें सबसे पहला चरण दोनों हातेलियों को गोला करते हुए हम रगड़ेंगे दूसरा चरण इसमें हम बाए हाथ की हतेली दाए हाथ की हतेली के उपर रखे अंगलियों को फसाते हुए रगड़ेंगे इसी पकार दूसरे हाथ में दोराएंगे तीसरा चरण इसमें हम दोनों हातों की हत अंगलियों को फसाते हुए रगड़ेंगे चोथा चरण जिसमें हम बाएं हाथ के उंगुठे को दाई हाथ से पकड़ेंगे और गोल करते हुवे रगड़ेंगे इसी पकार हम दूसरे हाथ में इसे दोराएंगे पांच्वा चरण इसमें हम दोनों हातों के उंगलियों को इस पकार फसाएंगे और इसे उपन नीचे रगड़ेंगे छटा चरण जिसमें हम हत्तेली में हम दाय हात के उंगलियों को गोल करते हुवे रगड़ेंगे इसी पकार हम दूसरे हात में भी इसे करेंगे साथ वा चरण जिसमें हम कलहाई को रगड़ेंगे नीचे की तरफ इसी पकर हम दूसरे हाथ में भी दोराएंगे आठ वा चरण हम पानी से सावन को धोएंगे यह प्रक्रिया हम 20 सेकेंड तक अच्छी तरह से करेंगे फिर हम किसी साफ टावल और टिशू से हाथों को पोच लेंगे आज हम सीखेंगे परिमे संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुनन की वितरक्ता जरा सोचिये निशानत किसी दुकान में जूस की दो एक जैसी बोतले और दो एक जैसे चॉकलेट खरिता है यदि एक जूस की बोतल का मूल्य 22 रुपए और चॉकलेट का मूल्य 15 रुपए होगा तो सभी वस्तुओं का कुल मूल्य कितना होगा? सूचिये सूचिये चलिए हम बताते हैं आप इसे दो प्रकार से ग्याद कर सकते हैं आप जूस की एक बोतल का मूल्य और चॉकलेट का मूल्य जोड कर इसका दो गुणा कर सकते हैं या आप juice की दो बोदल का मूल्य और दो चोकलेट का मूल्य अलग-अलग ज्याद करके इनका योग कर सकते हैं दोनु स्थितियों में आपको परिणाम समान प्राप्थ होगा हम कह सकते हैं कि 2 गुणा 22 धन 15 बराबर 2 गुणा 22 धन 2 गुणा 15 है यहां योग पर गुणन का वित्रण यानि distribution of multiplication over addition किया गया है परिमे संख्याओं के संदर्भ में भी योग पर गुणन का वित्रण किया जा सकता है चलिए इसे एक उधारण से समझे मान लीजिए हमें 2 बटे 3 का रिन 4 बटे 5 धन 7 बटे 5 से गुणन करना है इसे हम इस प्रकार करेंगे या हम इसे इस प्रकार करेंगे हमें दोनों स्थितियों में समान परिणाम प्राप्थ हो रहा है इसलिए हम कह सकते हैं कि 2 बटे 3 कुणा रिन 4 बटे 5 धन 7 बटे 5 बराबर 2 बटे 3 कुणा रिन 4 बटे 5 धन 2 बटे 3 कुणा 7 बटे 5 है गुणा B धन C बराबर A गुणा B धन A गुणा C है इसे योग पर गुणन के वितरक्ता यानि Distributivity of Multiplication over Addition कहते हैं अब आप वीडियो रोग कर अपनी नोटबुक और पैन लीजिए और नोटबुक पर तीन परिमे संख्या हैं लीजिए मान लीजिए पहली परिमे संख्या A, दूसरी B और तीसरी C है अब आप A गुणा B रिन C में A, B, C के स्थान पर लिये गए मान रखकर परिनाम ग्याद कीजिए अब आप A गुणा B, रिन, A गुणा C में ABC के स्थान पर लिए गए मान रखकर परिणाम ग्याद कीजिए क्या आपको दोनों स्थितियों में समान परिणाम प्राप्त हुआ? इससे आपको क्या पता चलता है? सोचिए, सोचिए पिल्कुल सही, हम कह सकते हैं कि किने भी तीन परिमें संख्याओ ABC के लिए A गुणा B, रिन, C बराबर A गुणा B, रिन, A गुणा C है इसे हम व्यवकलन पर गुणन के वितरक्ता यानि Distributivity of Multiplication over Subtraction कहते हैं अब आपकी योग एवं व्यवकलन पर गुणन के वितरक्ता की समझ बन गई होगी तो आज हमने सीखा परिमें संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुणन की वितरक्ता अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उदाहरण देखेंगे एक परिक्षा का नियम था कि प्रतिक सही जवाब को धन दो और एक बटे दो अंक दिये जाएंगे और प्रतिक गलत जवाब को रिन एक बटे चार अंक दिये जाएंगे यदि चेतन ने 100 सवालों में से आधे सही और आधे गलत जवाब दिये तो ग्याद कीजिए उसे कितने अंक प्राप्त होंगे चेतन ने 100 सवालों में से आधे सही और आधे गलत जवाब दिये इसका अर्थ है कि उसने 50 सही और 50 गलत जवाब दिये एक सही जवाब के लिए दो और एक बटे दो अंक दिये जाते हैं यानि कि पांच बटे दो अंक दिये जाते हैं इस तरह से पचास सही जवाबों के लिए उसे पचास कुणा पांच बटे दो अंक प्राप्त होंगे इसी तरह एक गलत जवाब के लिए रिन एक बटे चार अंक इस तरह से 50 गलत जवाबों के लिए उसे 50 कुणा रिन एक बटे चार अंक प्राप्त होंगे इस तरह से उसे कुल अंक प्राप्थ होंगे 50 गुणा 5 बटे 2 धन 50 गुणा रिन 1 बटे 4 इसे सरल करने पर हमें प्राप्थ होगा 112 और 1 बटे 2 अंक चुकि परिमेय संख्याओ यानि rational numbers के योग का गुणन पर वितरण यानि distribution किया जा सकता है इसलिए हम 50 गुणा 5 बटे 2 धन 50 गुणा रिन 1 बटे 4 को 50 गुणा 5 बटे 2 धन रिन 1 बटे 4 इस प्रकार भी लिख सकते हैं इसे सरल करने पर परिणाम आएगा 112 और 1 बटे 2 अंक इसलिए चेतन को परिक्षा में 112 और 1 बटे 2 अंक प्राप्थ होंगे आप देख सकते हैं कि दोनों विदियों से हमें समान परिणाम प्राप्थ हुआ है चलिए अगला उधारण देखे वैशाली के पास 1240 रुपए है इनमें से वैशाली 3 बटे 5 भाग किताबे खरीदने में खर्च करती है और 1 बटे 4 भाग घूमने के लिए खर्च करती है तो ग्याद कीजी वैशाली के पास कितनी राशी 6 है वैशाली के पास कुल 1240 रुपए की राशी थी जिसमें से वैशाली ने 3 बटे 5 भाग किताबे खरीदने में खर्च किया है इसलिए किताबे खरीदने में किया गया खर्च बराबर 3 बटे 5 गुणा 1240 इसी तरह वैशाली ने एक बटे चार भाग गूमने के लिए खर्च किया है इसलिए गूमने के लिए किया गया खर्च बराबर एक बटे चार गुणा 1240 इसलिए शेश राशी बराबर कुल राशी रिंड किताब खरीदने में किया गया खर्च रिंड कुमने के लिए किया गया खर्च इसे हम इस प्रकार सरल करेंगे जिसका जवाब होगा एक सो च्यांसी रुपए इसलिए वैशाली के पास कुल एक सो च्यांसी रुपए राशी शेश है चलिए अगला उधारन देखे उजित गुणों का प्रयोग करते हुए इसका मान ग्यात कीजिए परिमे संख्याओं के लिए योग क्रमविनिमे यानि कमिटेटिव है इसलिए हम इन दोनों संक्रियाओं को एक साथ रख सकते हैं परिमे संख्याओं के योग पर गुणन के विद्रण गुण से हम रिंड 2 बटे 5 को कोश्ठक के बाहर लेंगे तथा इस प्रकार से हल करेंगे अब हम इस कोश्ठक को सरल करने के लिए दोनों संख्याओं के हर समान करेंगे इसे सरल करने पर हमें परिणाम प्राप्थ होगा रिंड 33 बटे 35 तो आज हमने देखे परिमे संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुनन के वितरक्ता से संबंदित कुछ उदाहरण अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ गलतियां देखेंगे आज हम देखेंगे परिमे संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुणन की वित्रक्ता से संबंदित कुछ गलतियां गलती एक योग या व्यवकलन पर गुणन का वित्रन सही प्रकार से न करना कुछ बच्चे योग या व्यवकलन पर गुणन का वित्रन करते समय कुछ गलतियां करते हैं साधारन तह यह बीच गनित में अधिक देखा जाता है उधारन के लिए यदि बच्चो को कहा जाए कि एक बटे साथ गुणन कोश्थक में 2x-5 का वित्रन कीजिए तो बच्चे इसे एक बटे साथ गुणन 2x-5 इस प्रकार लिखते हैं वे कोश्ठक के बाहर की संख्या का अंदर लिखी दोनों संख्याओं से गुनन नहीं करते बलके सिर्फ पहली संख्या से गुनन करते हैं ध्यान रहे सही परिणाम प्राप्ट करने के लिए कोश्ठक के बाहर लिखी संख्या का गुणन कोश्ठक के अंदर लिखी सभी संख्याओं से करना आवश्यक है गलती दो, साहचर्य गुण यानि Associated Property और वित्रण गुण में भ्रह्म कुछ बच्यों को साहचर्य गुण और वित्रण गुण में भ्रह्म होता है क्योंकि दोनों गुण कोश्ठकों के प्रयोक से संभंदित है यदि उन्हें पूझा जाए कि 2 बटे 3 गुणा कोश्ठक में 1 बटे 5 धन 3 बटे 11 बराबर कोश्ठक में 2 बटे 3 गुणा 1 बटे 5 धन 2 बटे 3 गुणा 3 बटे 11 दिये गए समिकरण यानि इक्वेशन में कौन से गुण का प्रयोग हुआ है तो कोश्ठकों को देखकर वे बताते हैं कि इस समीकरण में साचर्य गुण का प्रयोग हुआ है यह समझना आवश्यक है कि यहां योग का गुणन पर विद्रण किया गया है चलिए इस गलती को एक आसान उधारण से दूर करे मान लीजिए एक थेले में पांच अमरूद और तीन आम रखे गए और ऐसे साथ थेले हो तो फलों की कोल संख्या क्या होगी हम एक थेले में कितने फल रखे है यह ग्याद करके इनका गुणा साथ से कर सकते है यानि साथ गुणा पांच धन तीन या हम सभी थैलों में अमरूद और आम की संख्या अलग-अलग ज्यात करके इनका योग कर सकते हैं जैसे साथ गुणा पांच, धन, साथ गुणा तीन दोनों तरीकों से फलों की संख्या बराबर ही आएगी यहां हमने साथ से पांच और तीन दोनों को गुणा किया है इस तरह से यहां हमने योग का गुणन पर वित्रण किया है यह परिमे संख्याओं के संदर्व में भी सत्य है इसलिए इस समीकरण में वित्रण गुण का प्रयोग किया गया है गल्ती तीन परिमे संख्याओं के चिन्हों पर ध्यान न देना व्यवकलन पर गुणन के वित्रक्ता का प्रयोग करते समय कुछ बच्चे परिमे संख्याओं के चिन्हों पर ध्यान नहीं देते यदि बच्चों से पूझा जाए कि रिन एक बटे चार गुणा कोश्ठक में एक बटे पांच रिन तीन बटे पांच का परिणाम क्या होगा तो कुछ बच्चे इसे इस प्रकार हल करते हैं प्रश्ण हल करने का यह तरीका गलत है इसका सही हल इस प्रकार है इसलिए वित्रक्ता का प्रयोग करते समय चिन्नों पर ध्यान देना सरूरी है आज हमने देखी परिमे संख्याओं के योग एवं व्यवकलन पर गुनन के वित्रक्ता संबंदित कुछ गलतियां तो आशा करती हूं बच्चों आज के इस ओड में आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा आप अपने विचार हमें स्क्रीन पर दिये गया वाट्साप नमबर 9431043527 या इमेल आईडी betcddprogram at gmail.com पर भेज सकते हैं और हाँ आप मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले कारेक्रम को कभी भी बिहार शिक्षा परियोजना परिशत के यूट्यूब सानल पर देख सकते हैं इसके लिए सर्च करें बीई पीसी मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले और कारेक्रम को देखें Important Points को Note करें और Questions हल करें इसके इलावा इसके सारे एपिसोड बिहार शिक्षा पर योजनाव परिशत की वेबसाइट पर Digital Learning सेक्षन में भी उपलग्ध है विजिट करें www.bepcss8.in और आपको तो पता ही है कि आप खुद से लिखी कविताएं, कहानिया, पेंटिंग्स या इनके 2-3 मिनट के वीडियो भी हमें स्क्रीन पर दिये गए वाट्साप नमबर या इमेल आईडी पर अपना नाम, कक्षा, विद्याले का नाम, प्रखंड और जिले के नाम के साथ बे करेंगे, तो घर पर रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, मिलते हैं अगले एपिसोड में, बाई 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 बच्चों